रतलाम से बड़ी खबर आ रही है जहां नौ साल की बच्ची से दुषकर्म का केस दर्ज किया गया है दुषकर्म पीडित से मिलने के लिए कमलेश्वर पटेल पहुंच वे तेर रात तक धरने पर पूरो मंत्री कमलेश्वर पटेल बैठे हुए थे मेडिकल कॉलेज में धरने पर बैठे कमलेश्वर पटेल कलेक्टर पर बत्तमीजी से बात करने का भी उन्होंने गंभीर आरोप लगाया है तो नौ साल के बच्ची से दुषकर्म केस में दुषकर्म पीडिता से मिलने के लिए पहुंचे कमलेश्वर पटेल आपको बता दे पूरो मंत्री हैं कमलेश्वर पटेल और देर रात तक वो धरने पर बैठे रहें मेडिकल कॉलेज में धरने पर बैठे हैं कमलेश्वर पटेल और उन्होंने कलेक्टर पर बत्तमीजी करने का आरोप भी लगाया तस्पीर आपको दिखा रहें घर से उठाके एक मासूम बालिका को ले जाता है उसके साथ कुकृत करता है उसके साथ मार पिटाई भी करता है इतने जगंद अपराधी के खिलाप इतनी मानवता क्यूं दिखा रहे भई जिला प्रशाशन किसकी से कौन संडक्षन दे रहा है क्या भाजपा के नेता संडक्षन दे रहे हैं सरकार संडक्षन दे रही है ऐसे बेक्ति के पास हम समझते हैं कि इतना महत्पूर्ण पद नहीं रहना चाहिए ऐसे अधिकारी को ततकाल हटाना चाहिए और जो दोसी है उसके खिलाप सक्त से सक्त करवाई होनी चाहिए तो सक्त सक्त कारवाई की बात कर रहे हैं पूरों मंत्रे कमलेश्वर पठेल जो कि दुशकर्म पीडिता से मिलने के लिए पहुँचे नौ साल की बच्ची है और देर रात तक धरने पर बैटे हुए और हमारे सम्मादता दिलजित सिंग और अधिक जानकारे देंगे दिलजित क्या जानकारी मिल रहे है क्योंकि लंबे समय तक धरने पर बैटे हुए प्रशासन की तरफ से कोई इनकी बात सुनने वाला दिखाई दिया जी हाँ जैसा कि मैं आपको बता दूँ कि कमलेश्व पेटेल जो है आज बीडिता है उससे मिलने वो परिवार से मिलने मेडिकल कॉलिज पोचे थे जब परिवार से उन्होंने चर्चा करी और उनको जब सुईधाओं की बात उन्होंने बताए कि उन्हें कोई बोजन की व जो है नराज होकर मेडिकल कॉलिज के बहार ही धरने पर बेढ़ गए तकरीबन जो धरना है इनका पांच बेजे से शुरू हुआ था और वो निरंतर जारी है अनिशित अलिन धरने का उन्होंने कहा है कि मैं अब जब तक हटूंगा नहीं जब तक कलेक्टर या तो माफी मा है चले बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे देल जीत इस पूरी जानकारी के लिए आपका तो हमारे रत्लाम के समाधता बता रहें कि लगाता जो है पूरोमंत्री कमलेश्वर पटेल घरने पर बैटे में और वो अपनी मांग पूरी होने की बात कर रहे हैं जब तक उनकी मा जब जा है